नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel digital Devbhoomi में स्वागत है। मैं UmeshSharma आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। तो दोस्तों, कल की वीडियो और परसों की वीडियो में मैंने बताया था कि होमगार्ड में क्या क्या शारीरिक दक्षता परीक्षाएं होती हैं, क्या क्या नाप जोख होती हैं और रिटन एग्जाम का पैटर्न क्या होता है। साथ ही कल की वीडियो में भी मैंने बताया कि इसमें आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए और उसके बाद एक डिमांड्स यहाँ पर सामने देखने को मिली कि आवेदन पत्र का प्रारूप कैसे होता है और आवेदन पत्र को ऑफलाइन तरीके से कैसे भरना है और उसे कहाँ सेंड करना है भर के, और इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट हमें संलग्न करने हैं। तो सबसे पहले आप बता दूं, जो भी मैंने कल डॉक्यूमेंट्स बताए थे वो सारे डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर संलग्न करने होंगे। और जो मैंने फ़ोटो वगैरह बताई थी, फ़ोटो आपको आवेदन फॉर्म में यहाँ पर स्टिक करनी है। आपको मैं पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये एक पुराना यहाँ पर फॉर्मेट है जो कि पिथौरागढ़ में भर्ती आई थी पिछली बार, उसका ये फॉर्मेट है। तो इस तरह से यहाँ पर फॉर्मेट मिलेगा जब भी आपका आवेदन फॉर्म स्टार्ट होंगे या फिर भर्ती नोटिफिकेशन आएगा नौ सौ पदों पर। तो आवेदन पत्र का प्रारूप आप देख सकते हैं यहाँ पर उत्तराखंड होमगार्ड पिथौरागढ़ में होमगार्ड्स स्वयं स्वयंसेवक के पद पर चयन हेतु इस तरह से यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा। अनुक्रमांक है जैसे कि यहाँ पे केवल कार्यालय प्रयोग हेतु और भर्ती केंद्र का नाम, ये जो दोनों यहाँ पर कॉलम्स हैं, यहाँ पे स्पेस दिए गए हैं, ये एक अनुक्रम अनुक्रमांक और भर्ती केंद्र, ये सारे आप ये कार्यालय से भरे जाएंगे होमगार्ड के। उसके बाद आपको यहाँ पर भरना है अभ्यर्थी का नाम हिंदी में पहले आपको लिख लेना है, उसके बाद अंग्रेजी में लिख लेना है यहाँ पे। उसके बाद आपको यहाँ पिता का नाम हिंदी में लिखना है, उसके बाद अंग्रेजी में लिखना है। सिंपल सा है, कोई इसमें ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। उसके बाद आपको यहाँ पे राइट साइड में अपनी फ़ोटो यहाँ पे स्टिक कर लेनी है और साथ ही इसके नीचे आपको हस्ताक्षर भी कर लेने हैं। तो ये इस प्रकार से स्वप्रमाणित हो जाएगा। तो जैसे कि उसमें लिखा भी है, प्लाटून का नाम जिसके लिए अभ्यर्थी आवेदन करना चाहते हैं। तो प्लाटून, विभिन्न प्लाटून होते हैं, आप किस प्लाटून में आवेदन करना चाहते हैं आप उसका उस लोकेशन का नाम लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप स्थायी पता भर सकते हैं। उसके बाद आपका पत्र व्यवहार का पता भर सकते हैं। यदि स्थायी पता और पत्र व्यवहार का पता डिफरेंट है तो आप अलग अलग भरें। यदि आपका सेम है तो आप सेम यहाँ पे कॉपी कर दें पत्र व्यवहार में भी। उसके बाद आपको यहाँ पर जन्मतिथि भरनी है। जन्मतिथि में पहले आपको अंकों में भरना है, उसके बाद शब्दों में आपको यहाँ पे अंकित करना है। उसके बाद यदि बात करूँ यहाँ पर आयु सीमा की, तो आयु सीमा जो आपके यहाँ पे होनी चाहिए वर्ष, माह और यहाँ पे दिन आपको लिख देने हैं। उसके बाद नागरिकता, नागरिकता में आपको लिखना है धर्म क्या है आपका, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, या फिर उसके बाद जाति आपकी क्या है, ये आपको फिल करना है। उसके बाद आपका यहाँ पर शैक्षिक योग्यता के बारे में बात होगी। इसमें आप परीक्षा का नाम आपको सबसे पहले भरना है, परीक्षा का नाम, बोर्ड का नाम, विषय और उत्तीर्ण होने का वर्ष और प्राप्त श्रेणी। जैसे कि आपने यहाँ पर परीक्षा का नाम लिख दिया दसवीं पास, उसके बाद बारहवीं पास, और बोर्ड का नाम किस बोर्ड से किया, उत्तराखंड बोर्ड। उसके बाद विषय के कौन कौन से थे उसमें वो लिखने हैं। उसके बाद उत्तीर्ण होने का वर्ष जैसे कि दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह, सत्रह, इस प्रकार से प्राप्त श्रेणी प्रथम, सेकंड या फिर थर्ड, इस तरह से आप यहाँ पर ये सारे मेंशन कर सकते हैं। जहाँ तक आपने शिक्षा ग्रहण करी है वो आप यहाँ पर सारे मेंशन कर देंगे। उसके बाद आवेदक का व्यवसाय, आवेदक के व्यवसाय में आप यहाँ कुछ भी लिख सकते हैं, कृषि या फिर टीचर या फिर कुछ भी हो सकता है। शारीरिक माप अभ्यर्थी द्वारा न भरा जाए। अब जो शारीरिक नाप है ये तो आपको भरना है नहीं, ये आप ये जो है होमगार्ड के कार्यालय से ही भरा जाएगा, साफ लिखा है वहाँ पे। तो इस तरह से यहाँ पे उसके बाद देखिए यहाँ पे बहुत ही अलग जानकारी यहाँ लिखी है कि स्थानीय दो व्यक्तियों का नाम व पता जो अभ्यर्थी के संबंध में जानकारी रखते हों लेकिन उनके रिश्तेदार न हों और जो चाल चलन के बारे में उनकी जानकारी देते हों, तो नाम लिखना है, उनका पता लिखना है और उनका फ़ोन नंबर भी लिखना है। दो ऐसे व्यक्ति होने चाहिए आपके गांव के जो आपके व्यवहार के बारे में जानते हों। तो इनका इनका यहाँ पर नाम, पता और दूरभाष नंबर आपको देख लिख लेना है। उसके बाद यहाँ पे क्या लिख रहा है, अंतिम शिक्षण संस्थान का नाम और संस्था प्रदान का चरित्र सत्यापन पत्र जहाँ अभ्यर्थी ने अंतिम शिक्षा प्रदान की हो संलग्न करें। जो जैसे कि मैंने बताया कल कि आपने जो अंतिम आपका शिक्षण संस्थान से वहाँ से आपको चरित्र प्रमाण पत्र लाना है और उसे यहाँ पे स्टिक कर देना है, ये चिपका लेना है, संलग्न कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर यदि आपके पास किस श्रेणी में आते हैं आप आरक्षण की, वो उस पर टिक कर दीजिए। जैसे अनुसूचित जाति में तो उस पर टिक कर दें, या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के है तो उस पर टिक कर दें, या फिर अन्य पिछड़ा वर्ग है या फिर अनुसूचित जनजाति है उस पर आप टिक कर दें। आगे यहाँ पर देखें क्षैतिज आरक्षण की बात करें तो भूतपूर्व सैनिक हैं तो उस पर टिक कर दें। उत्तराखंड उत्तराखंड स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित हैं तो उस पर क्लिक कर दें। उस पर उत्तराखंड के अनाथ बच्चे हैं तो उस पर टिक कर दें। तो इस प्रकार से आपने जितना भी यहाँ पर मेंशन करा है कि आप वो सारे सहमत हैं या सही हैं, तो यहाँ पर आपको घोषणा करनी है। और घोषणा करने के बाद यहाँ पर आप अभ्यर्थी का नाम जो आवेदन कर रहे हैं यहाँ पर साइन कर दीजिएगा। अभ्यर्थी का नाम लिखना है और पिता और पति का नाम, यदि शादी हो गई तो पति का नाम लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्थान और दिनांक आपको मेंशन कर देनी है। आवश्यक संलग्नक जितने भी मैंने फ़ोटो वगैरह बताई थी कल, जितने भी डॉक्यूमेंट मैंने बताए थे कल, वो सारे आपको यहाँ पे संलग्न कर लेने हैं। तो दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो यहाँ पर स्टिक कर लेकर लेनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या रखना है, शैक्षणिक योग्यता रखनी है। योग्यता के बाद आपको यहाँ पे आयुष प्रमाण पत्र, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित पिछड़ा वर्ग और ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र, प्रवृत्ति निवास प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र, ये सारे यहाँ पर आपको संलग्न कर लेने हैं। और इसे अब भर लिया है, इसके बाद आपको ये भर के स्पीड पोस्ट कर स्पीड पोस्ट कर देना है आपको और इसे डाक के माध्यम से सेंड कर देना है। एड्रेस इस एड्रेस के बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा मैं। तो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।